दोस्तो, नुस्रत जी दी बायोग्रफी दे समरी रिव्यू पार्ट वान नू इना प्यार देन ले बहुत बहुत शुक्रिया पिछली वीडियो चुमाई एक लफ्ज गलत प्रनाउस कीता सी असल लफ्ज है लायल पूर पर मैं कैसी लायल पूर ते किरन सिद्धी की नाम दी आईडी तो मेनू मेरी इस गलती बारे जस्याग्या बहुत बहुत शुक्रिया तो दोस्तो ऐसे गार के कमेंट जरूर करो मैं तो हड़ी अपनी ओडियन्स दी मैं तो हड़ी इज़त कर दा है तो हड़ी कमेंट पढ़े जान देने तपा जो हनो कोई खामें भी लागती है तो तो si मेरी personal mail ID ते मेनो mail कर सागती हूं मैं अपनी mail ID त ले description पा रहे हूं जो हनो मेरा कम पसंद हों दा तर अपने circle किसे 2 लोक आनू जरूर मेरा कम refer करो ते जिए दोस्तों जे तुसी कोई खास बुक दा रिव्यू चाहने हो तो वी कमेंट सेक्षिंच ज़रूर लिखो फत्य अली खान उस्ताद नुसरत फत्य अली खान साहिब दे वालिद उना दे फादर साहब फत्य अली खान साहिब दा इंतकाल पूरे परिवारली जबरदस चटका सी पिछे मुबारक अली इकले रह गया ते इंज लगा कि कवाली भी खान दान चों रुखसत हो जावेगी सारी जिम्मवारी अपने मोटें आते लेना कोई सोखा गाम नहीं सी पर मुबारक अली साहिब ने एक कारके वखाया रही गल बाकी दे शागिरदान दी ता ओ नुसरत जी तो चिड़ दे क्योंकि ओननु लागदा कि नुसरत जी दी आवाज तिक ही है कईया ने ता इत्वों ता किहा कि जो अपने शरीरू नहीं साम सागदा और कवाली के जी साम देगा एहो जी या गल्ला ने मुबारक अली साहिब दे जहें ते भी छाप छड़ी ते फिर पता नहीं दिमाग्च किया आया कि नुसरत नु बातों पढ़या अते मजलिस लजाके ऐलान कीता हुन तो मैं खुद इसनु सिखा माँगा नुसरत जसनों तुसी आज एक अधना जहाफ फंकार कहनने हो वो एक दिन जबरदस फंकार बनेगा ते चमकेगा एह होया गी कहा जानदा है कि नुसरत उत्थे भी गए जित्से सिकंदर ना पहुँच सक्या सो ऐसे तरह उस्ताद मुबारक अली जी ने नुसरत नुँ ट्रेन करना शुरू कीता तेक दिन चील पार दे पेड़तों कवाली पेश करन दा इंविटेशन ग्रूप नु आया पर गाले सी कि उस पेड़ता कदा रा बहुत आखा सी सारे फनकारा ने कश्तिज बैके चील पार करनी सी पर जदों सारे ने पाणी चील दा पाणी वेख्या तसाब नु कलापो लगई तसाब तो वटी गल एक की कश्तिज पेट्रॉल दी विकार सी जिसने दिक्कता खूर वदा देती है निके खान साहे भी इस मंज़र नु वेख के रोन लगे पर मुबारक अली जी ने बच्चे दी पिठनू थापड के किहा दलेर बन कला एही लाका है जिते अपना खांदान हाले तक पहुंचया नहीं सो दिल नी छटना इप्तिदाई दौर विच शुरुवाती दौर विच जदो पिंडा दियां मजारां तक टांगियां चजान दियां प्यास जग गर्मी लाग दी सहारी नहीं सी जान दी ता नन्य खान साहिब अक्सर रोन लाग जान दे फतिया लिखान साहिब दे इंतकाल दे करीब 40 दिना बाद दस्तार बंती दद देना आया इस रिवाजदा मतलब है जदो पियो दी कर दी करेलू जा कला दी सारी जिम्मेवारी कर दे सतों वड़े बेटे दे सिर आ जान दी है आते बेटे तो वह आस रखी जानती है कि वह अपने वालिद अपने बाप दी कला नू अग्ये लाखे जावरेगा पर जिवे ही सेरिमनी शुरू होई को चेलिया ने कमेंट्स पास करना शुरू किते हैं क्यों हो जे कमेंट्स इसनू पगड़ी मिलें चे खोश रहन दे हो इसनू पगड़ी मिलें चे खोश रहन दे हो फर एक कला केंज सांबेगा नने नुस्रत दे दिल ते ए मेनेया ने ठेस मारी अगले ये दिन कुछ रिष्टेदारा ने उसनू चंगा माड़ा जे हो जब इस तो गाया जानता है गौन ली के हा तांकि रस्म पूरी हो सके निके खांच साहिब दे दिल ते साट लगी पर फेर भी रिष्टेदारा ने कैंट ते नुस्रत जी ने गौना शुरू कीता अते ए उनना दी पहली पब्लिक परफॉमेंसी इस किस्से दे कुछ देर बाद उस्ताद मुबारक साहिब भी अल्ला नू प्यारे हो गे मुबारक साहिब दे इन तकाल पिच्छों नुस्रत जीन ने उन पहली वार किते गौन दा मौका मिलिया और किते मिलिया ओसी कुसूर बाबे बुले शावाला कुसूर ओना अंदर नुस्रत साहिब अंदर एक कंप्लेक्स जो जाहर है सुसाइटी तो मिल रहा सी ओना अंदर आ चुक्या सी जिस कारक्यों अपने किसे रिष्टेदार देकार रुके रहे और ते प्रोग्राम च शरीक ही ना होई सारी रात रोंदे रहे हुन उना दीक पैंड नुस्रत साहिब दीक पैंड तो अपने निके प्रादरोना वेख्या न गया सहारिया न गया केतना किते पैंड नुभी लागदा सी कि नुस्रत वदिया गायक नहीं बन सकेगा पर नाल ही ए गालते शाक भी हंदा इसे शाक नो दूर करन ली वो अपने प्रादरोन नजूमी साहिब को लेगी नजूमी पामिस्ट अते जानदे ही नजूमी नो पुछया मेरा प्रावदिया गायक बनेगा जा नहीं नजूमी ने नने नुस्रत दा हाथ पड़या पड़या ते किया नहीं जिवें पैंड़या सारी आसां मिट्टी हो गई है शायद नुस्रत कदे गायक बने ही न ते सिर्फ तबला वादक ही बनके रहे नाली दिमाग वे छोर चेलें दे मेने भी गूंज रहे सा अते हूँ नुजूमी दे कौल लेता जिवें आसा तेवी पाणी फेरता एक पैंड ली इस तो वादतक का की होवेगा कि उस दापरा अपने मन चाहे प्रोफेशन वेच नाम नहीं कमा सकेगा अते उद्रों नुजूमी ने फेर कहना शुरू कीता हाँ एफ अनकार नी बनता खांच साहिब दा जिमें मुही उत्तर गया नने नुसरत दी सज्जी बाँ पैंड ते खबी नजूमी ने पड़ी हुई सी पर हुन पैंड नो उसा चड़ गया जीता कीता की नजूमी दे कसके थपड जड़या जावे पर फिर खुद नो रोक लिया नाली ये भी लगा की शायद उसनों कल्ये नुजूमी साहिब को लोना चाहिदा सी फिर अपने प्रादी बाँ खिच देयां कैंड लगी चल नुसरत चलिए एमें बखवास करदा उद्रों नुसरत साहिबी मुह मसोस के नालत तुरन ही लगे की पिछो अवाज आई बीबी मेरी गालता सुन तु मेरी गाली नी पूरी सुनी मैं सिर्फ इन्ना के है कि ए फनकार नहीं बलकि दुनिया दा बहुत वड़ा फनकार बनेगा एगल सुन दें पैन्ने अपने पर्ष्चों सारा कैश न जुमी साहिब दे तलीते रखता आते अपने प्रादा हाथ चुम्या ते फखर नल बाहर आई राविच भी निक्के खान साहिबनों हला शेरी दिन दे आई पर फेर भी निक्के नुसरदा अपनी कला ते शक शुभब बर्करार रे इस किसे दे बाद नुसरदा साहिब अपने एक खेरखवा मुहम्मद इकबाल नल कसूर गए उत्हों कोट रादा क्रिशन वाल रुख कीता जित्हे की कवाली दा प्रोग्राम सी उत्हे बक्षी सलामत मिले जो की उस्ताद फत्य अली खान साहिब दिशागिर्द सन नुसरद साहिब नु वेखदे ही बक्षी साहिब ने नुसरद जी नु पेश कारीदा हिस्सा बनना ली कहा पर नुसरद जी ने मना कर देता फिर बक्षी सलामत ने कहा जेकर तु राजा भी बन जावे ना कोई तेनू पछानेगा नहीं तू अपने पेओ देना नल जाने है जाने है संगीद ये समझ भी ना ता है कुछ नी इस सुन दें नुसरत जी नाल दीनाल करे आए कमरा बांद कीता रोए खूबर ते नाली केंदे रहे कि आखर क्यों मैं बढ़े आ फते अली खान वर गे उस्ताद दा बेटा जो तो मेरे विच गौण दी सलाहियत ही ने फिर एक रात नुसरत जी नो सुपना आया जिस विच उना दे वालिद उस्ताद फते अली खान साहिब उना नो एक मजारते लेके गए आते कहन लगे बेटा मैं थे सारी जिंदगी गाया तुम भी थे गामेगा पर अबबा मैं नहीं गा सकता नने नुसरत ने जवाब देता पर क्यों जल मेरे नाल गा आते छोटे खान साहिब नेंद विची गौण लगे कर देंदे उठाके पुछणते नुसरत जी ने सारा सुपना कैसनाया पर जदो मजार दे नक्षे बारे तफसील चे दस्या ता पता लगा कि होता अज मेर शरीफ है अज मेर शरीफ सुपने चवेखना अते उठे गौणा ओवी अपने वाले देना इस गालों नुसरत जी ने जो तो पाकिस्तान मेंच मार्शल लाव नाफिस सी नुसरत जी मिलिटरी प्रेजिडेंट दे सद्दे थे पाक पटन गए अते एवी प्रोग्राम सी जिस वेच नुसरत साहिब नो साबरी ब्रदर्स दे ठीक बाद गौणदा मौका में लिया इस दिन दे बाद नुसरत साहिब दी शोहरच सिर्फ ते सिर्फ इजाफ हाई हुए नैशनल आट काउंटसल इसलामाबाद ने एक खवाली प्रोग्राम जशने अमीर खुसरो औरगिनाईज करवाया जिस वेच काफी वड़े वड़े नाम पहुंचे पर पहुंचेन वेचे नुसरत साहिब ते उना दे गुरुपन थोड़ी ता खीर होगी उदो तक काफी कवाल परफॉर्म कर चुके साथ हाँ एक गल एवी कि सिर्फ अमीर खुसरो साहिब दाही कलाम पेश करना सी पर दिक्कत एपेश आई कि नुसरत जी जिड़ा भी कलाम कहन दे उपेले ही पढ़े जा जुका हुंदा अधे जा फिर किसे वड़े कवाल ने पढ़ना हुंदा फिर नुसरत जी ने अपने बज़रगां तो सिख्या एक अमीर खुसरो जीदा कलाम पेश कीता ते उसी मैं तो पिया से नैना मिला आई रहे इस खवाली ने जेवे सारें देते जादुई कर देता अखिर 1901 तरविच 1971 विच नुसरत साहिब खांदानी खवाली दे लीडरवन के उबरे दोस्तो किहा जन्त है कि नुसरत साहिब नो किसे ने कदे गालता कड देया नहीं से सुनेया लोकि होता बेहत हमबल इसान सन अधे एक बारता Psalm सेकर्टरि कसूरी शेक्री सेक्रेटरी सेकर्टरी धान ने जिदो उना दे कंसर्ट दे रेट वदा दे ते तो उना खुद ही हैरान हो गए क्योंकि उना मताबड़े कि उना रेट बहुत स्यादा सी खान साहिब दे खानदान दे बहुत चागिर्द रहे ने पर उना चो एक नाव जो खास है वो है रफीक एहमदा असल विच रफीक साहिब दे पर्ख्यां ते खान साहिब दे खानदान दे दरम्यान तालुकात कोई ने वदिया ना सी पर रफिक साहिब ने वगावत की थी अत नुसरत जी दे बज़र्गां दे गदमा चजाड़ी के नुसरत जी बारे रफिक गयमता कहना ही कि नुसरत एक सुफी दर्वेश सन नुसरत फते अली खान साहिब ता निका उस्ताद सलामत अली खान साहिब दी बेटी नहीद ना लोया नहीद जो की नुसरत जी दी फर्स्ट कजन भी सी नहीद जी नू खुद म्यूजिक बहुत पसंद है जोदो ना थे खाविद करों दूर हुंदे ता पड़े महीद यादमें चो गौँदे आजा ते नू अख्याओ डीग दिया नहीद जी गारेने अते जोदो उही मही कहर आके फेर जान लागदा ता नहीद गौँदी ना जावेटो लना ते नू अख्याओ डीग दिया अच्छा दोस्तों गल में थे आड़ करां कि सरण जी बैस जी ने शुक्रिया दा कीता है रहाद साब्दा इस सारा मैटर कंपाइल करने न्वेज सो गलते वापस होंदे हुए नुसरजी अक्सर कहन दे कि फारुख अते राहत उस्ताद राहत फते लिक खान साहब ए दोनो उना दियां दो खाहन अते बाकी दे जिनने भी मेंबर ने गुरुप दे उस सारे नुसरजी दा शरीर मुलक जपान नुसरजी दे दिल दे बहुत खरीब सी क्योंकि जैपनीज भी नुसरजी दे बहुत प्यार करते बलकि जदो नुसरजी ने वापस अपने वतन जाना हुंदा ता सारे रोन लागे दन दे दोस्तो 16 अगस्त 1997 में 1997 दे रोज खान साहिब दा इंतकाल हुए इस तो ठीक एक हफ़ता पहला खान साहिब लाहुर तो अमरीका ले रवाना हुए राज रुकन दा जी सी सो लंडन रुके लंडन च जदो ही अपने होटल दे कमरे च पहुँचे ता तबियत विगड़ लगी थोड़ी देर आराम कीता पर फेर उननों क्रॉंविल हस्पटाल वेच दाखिल करवाया गया डॉक्टरा ने चेक अप कीता ते डायलेसिस दा मश्वरा देता डायलेसिस भी कोई खास नतीजे ना दे सक्या होट टेस्ट कीते गए अगले दिन आई टेस्ट रिजल्ट्स पता लगा कि नुसरा जीनू हैपिटाइटस ए बी ते सी है पर होया कि में असल विच डायलेसिस करन वे ले मशीन दियां जेडियां ट्यूब सी वो बदलियां नहीं गईयां जिस करके खान साहे दे शरीर विच इन्फेक्शन पैल दी गई डॉक्टरा ने सला दिती की इलाज करवाय बिना नुसरा जीनू अमेरिका ना ले जाया जागे सो इंजी कीता भी गया पर आखिरकार नुसरा जीदा इंतकाल 16 अगस्त 1997 हो गया हाते उना नुफाइसला बाच दफनाया गया दोस्तों कुछ डॉक्टर्स दा कहना सी की मौत हार्ट अटेकनल हुई ते कुछ ने कहा की हाई डोस दे इंजेक्शन देन करके इंजेक्शन देन करके मौत हुई जो की खान साहे दे परिवार तो बिना कुछे नहीं से दिता जाना चाहीदा इस दे बाद लंड़न्च पंजाबी मूजिक फ्रेटर्निटी ने जिना विचो मल्कीत सिंग भी संथ उनना ने नुस्रत जी दी रूदी शांतिली अखंड पाठ रखवाया कहा जानता है कि जे टीम ओफ लॉयड्स इन कैनेडा दा कहना है कहा जानता है कि जे नुस्रत जी दी सारी म्यूजिक दी रीचनो उनना दी रीचनो एसेस किता जावे सही तरह ता हर साल लखा ही डॉलर्स दी रॉयल्टी नुस्रत जी दे कर देनो पेबल है बहुत सारी हस्तियाने उस्ताद नुसरत फतेली खान सहेब बारे बहुत जबर्दस्त गल्णा कहीयाने जिना बारे तुसी इस किताब इच पाड़ सागदे हो अखीर विच मैं तो हनु एक किताब अखीर विच मैं तो हनो इस किताब दा कवर दखाया अते मेरा एक एना है कि तूसे इस किताब नो जरूर पढ़ो बहुत वदिया तरीके नाल नुसरत जीदी जिंदगी उस्ताद नुसरत फतेली खान साहिब नो पेश कीता गया है सरन जीद बैस वलो बहुत बहुत सुक्रिया दोस्तों